उत्यज्वत का फूल दोस्तों पईचने से देखिए अच्छे तरह से इसी कहते ही जा सब्सक्राइब को पूल जिखने में लाल और बहुत अच्छा मुझे बहुत पसंदें को ऐसा जैते कि यह फूल गनेश जी को बहुत पसंद रोता है मुझे भी बहुत पसंद है मैं गने करेंगे इस जैस्वन की जी हाँ आपको मौलूम नहीं होगाने के लिए जैस्वन की बात करेंगी हाँ दोस्तों इस जैस्वन को हम बगवान के चर्म में रखते हैं लेकिन इसका उपयोग आप जानते हैं चलो देखते हैं नमस्ते मैं हो आने मेरे शैनल जियोंने ओ में आप सबका सावगते हैं तो दोस्तों यह जैस्वन का फूल बगवान के चर्म में आप रखते हैं और जब यह सूख जाता है यह फूल सूख जाने के बाद इसके छोटे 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 तुकड़े करने के बाद इसको हम नारेल तेल में उबाल कर लेंगे अच्छी तरह से वह भूल मिल जाएगा जब उस नारेल तेल में ये इसके फूल के जो पढ़ने हो अच्छे से गुल मिल जाएगे तो उसके बाद और तेल थंडा होका है हम सियर को हमारे बालों के लिए लगाएंगे तो काले बाल ज्यादा चमक देंगे अच्छी चमक के लिए ये फूल होते हैं अच्छी चमक हुए बाल अपको अच्छे लिए दोस्तों इस पूल का उपयोग आप जाने और इसका प्रयोग जरूर किजिए हायर्विदिक कोट है कोई साइड एक तक ही आपके बाल इसके कारण उसको कोई नुकसा नहीं होगा आपके बालों तो इसका उपाई जरूर किजिए और फायदा है तो मुझे कमेंट्स में जरूर भीटिए तो दोस्तों अगर आपको यह पसंत आए तो शेर किजिए लाइक किजिए और सब्सक्राइब किजिए धन्यवाद दोस्तों किजिए बालों